सुप्रभात बच्चों, हम पढ़ेंगे पाठ सोलह, शरीर के अंग। एक बार जीभ और दांत की आपस में लड़ाई हो गई। दोनों मिलकर पेट के पास फैसला कराने पहुँचे। तभी दांत ने कहा, पेट भैया, मैं 24 घंटे मेहनत करता हूँ, मजदूरी करता हूँ, लेकिन स्वाद जीभ को मिलता है। जीभ ने कहा, नहीं भैया, दांत तो उसी चीज़ को तोड़ता फोड़ता है जो उससे तोड़ा जा सके। अब आप ही फैसला करें। पेट ने कहा तो चलो, हम हृदय के पास चलते हैं। जब वे हृदय के पास पहुँचे तो हृदय ने कहा, आइए, आप लोगों का स्वागत है। क्या बात है कि आप तीनों शांत हैं? पेट ने कहा, समस्या गंभीर है, जीभ और दांत दोनों आपस में लड़ रहे हैं कि हम मिलकर काम नहीं करेंगे। हृदय ने कहा, पेट से कि यह तो आपकी समस्या है। आप जाने, जीभ और दांत सारा दिन गुलामी आपके लिए करते हैं और आप आराम करते हैं। पेट ने कहा, चलो हम हाथ के पास चलते हैं। और इस तरीके से पेट सबको हाथ के पास लेके पहुँचा। हाथ ने कहा, क्या बात है? आप लोग कुछ चिंतित दिख रहे हैं। मैं क्या कर सकता हूँ? पेट ने कहा, हाँ, हाथ भैया, कुछ करो, नहीं तो मैं अब भूख से तड़प तड़प कर मर जाऊँगा। दांत और जीभ मुझे खाना नहीं देते हैं। हाथ ने कहा, कमाल की बात है, जीभ और दांत आपको खाना नहीं देते हैं। पेट ने कहा, हाँ, ये सब मुझे खाना नहीं देते हैं। हाथ ने कहा तो और कौन देता है? पेट ने कहा, मुझे नहीं पता। हाथ ने कहा, मैं मैं देता हूँ आपको खाना। सारा दिन काम करता हूँ, बोझा उठाता हूँ, मजदूरी करता हूँ, लिखता हूँ, खेलता हूँ और सफ़ाई करता हूँ। जीभ और दांत केवल आराम करते हैं। अगर मैं मेहनत करना छोड़ दूँ तो आप सभी भूख से तड़पने लगेंगे। भूख से तड़प कर मर जाओगे। तभी पैर ने कहा, अरे, हाथ, तूने तो कमाल की बात कही। तुम भूल गए कि मेरे बिना तुम अधूरे हो। मैं ही पूरे शरीर को एक जगह से दूसरे जगह ले जाता हूँ। मैं ही सबसे बड़ा हूँ। तभी आँख ने कहा, अरे, आप सब तो सच में स्वार्थी हैं। आप लोगों को रास्ता दिखाने में मैं ही सहायता करता हूँ। मेरे बिना तो आप लोगों का कोई अस्तित्व ही नहीं है।
मैं ही सबको एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए रास्ता दिखाता हूँ। तभी कान ने कहा, अरे, आप जितने भी लोग साजिश कर रहे हैं, अगर मैं जाकर दिमाग सर को बता दूँ तो आप लोग ठिकाने पर लग जाएँगे। सारी दुनिया की खबर मैं ही आप लोगों को बताता हूँ। तभी नाक ने कहा अच्छा तो आप लोग मुझे ही भूल गए। मैं अगर पाँच मिनट के लिए अपना रास्ता बंद कर दूँ तो आप सभी कांपने लगेंगे। इतना ही नहीं, सुगंध और दुर्गंध का एहसास भी मैं ही कराती हूँ। तभी हृदय ने कहा, लेकिन एक बात तो आप लोग सोचिए, अगर हम सब अपना काम बंद कर दें तो हमारा क्या बिगड़ेगा? हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। जीव ने कहा, सच में कुछ भी नहीं बिगड़ेगा। बेचारा पेट भूख से तड़पने लगेगा। जीव ने कहा तो चलो, फिर हम काम करना बंद कर देते हैं। पेट ने कहा, कोई बात नहीं, मैं भी तो आप सभी लोगों को ऊर्जा देने के लिए, स्वस्थ रखने के लिए काम करता हूँ। हाथ ने कहा, मैं आज पेट को खाना नहीं दूँगा। और जीभ ने भी कहा कि मैं भी आराम करती हूँ। जीभ और हाथ ने दोनों ने सलाह किया और दोनों ने काम करना बंद कर दिया। दो दिन तक कोई भी पेट को खाना नहीं देता और पेट बेचारा चुपचाप देखता रहता है। शरीर के सारे अंग शिथिल पड़ने लगते हैं। तभी सभी अंग पेट सर के पास जाते हैं और पेट सर से कहते हैं, पेट सर, हमें माफ़ कर दो। पेट ने कहा, क्यों नहीं, मैं तो राजा हूँ। मेरा काम है अपनी प्रजा को सुखी रखना। अब तुम लोगों को समझ में आया कि जिस प्रकार कार और मशीन पेट्रोल और डीजल के डालने के बाद ही चलती है, उसी प्रकार आप लोगों को काम करने के लिए मैं ऊर्जा देता हूँ। दिमाग ने कहा हाँ पेट भैया, मैं तो यह सब कुछ देख रहा था और चुप था ताकि हमारे शरीर के सारे अंग एकता के महत्व को समझें। मेरा काम ही है सोच समझकर सही काम करना और उचित सलाह देना। शरीर के सारे अंग फिर कहने लगे, हम सब एक हैं। तो बच्चों, इस कहानी से अभी हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें भी एकता के साथ रहना चाहिए, मिलजुल कर रहना चाहिए और हमें सभी को किसी भी बड़े कार्य को मिलजुल कर करने में ही हमारी भलाई है और हमें सभी को एकता के साथ रहना चाहिए, मिलजुल कर रहना चाहिए। धन्यवाद।